चीन खुद तो भारत के साथ संबंध बिगाड़ ही रहा है, लेकिन दूसरों को भी ऐसा करने के लिए बोल रहा है। हाल ही में चीन के इशारे पर नेपाल की कम्युनिस्ट सरकार ने भारत से अपने संबंध खराब कर लिए थे। नेपाल और भारत की मिली जुली संस्कृति जहाँ अब तक दोनों को एक की हुई थी, दोनों देशों के बीच रोटी और बेटी का संबंध भी बहुत ही अच्छा रहा। कभी ऐसा लगा ही नहीं कि दूसरे देश की बेटी लेकर आए हैं। लेकिन अब भारत से संबंध बिगाड़ लेने के बाद नेपाल पर एक और पहाड़ टूट पड़ा है। नेपाल में महंगाई ने अपना कहर बरपाना शुरू कर दिया है और रोज़मर्रा की ज़रूरतमंद चीज़ों के भाव आसमान को छूते नजर आ रहे हैं। आपको जानकर हैरानी होगी, लेकिन नेपाल में नमक साठ रुपए किलो यानी कि सौ नेपाली करेंसी में बिक रहा है। कोरोना के चलते जब लॉकडाउन लगाया गया था तो दोनों देशों की सीमा पर सख्ती कर दी गई थी और इसी वक्त नेपाल ने फायरिंग कर भारत नेपाल संबंधों में दरार पैदा कर दी थी और इस वजह से तनातनी बनी हुई है। भारत की ओर से मिलने वाला सामान भी नेपाल को नहीं पहुंच पा रहा है। नेपाली नागरिकों के लिए भारत से सामान खरीदना बहुत मुश्किल हो गया है और यही वजह है कि अब वो सभी चीज़ों को छः गुना ज़्यादा दाम में खरीदने पर मजबूर हो गए हैं। नेपाल में मिल रहे चीज़ों के दाम सुनकर आप चौंक जाएंगे। हम आपको बताते हैं कि वहाँ कितने दाम पर कौन सी चीज़ मिल रही है। कीमत बताने से पहले आपको ये बता दें कि साठ रुपये नेपाली करेंसी का मूल्य होता है। नेपाल में पहले नमक का दाम प्रति किलो सोलह नेपाली करेंसी था, अब सौ नेपाली करेंसी हो गया है। सरसों तेल 200 की जगह 800 प्रति लीटर, चीनी 70 की जगह 400 प्रति किलो, जीरा 400 की जगह 2000, काली मिर्च 1600 की जगह 3500, हल्दी 250 की जगह 800 और अरहर दाल 150 की जगह 700 प्रति किलो नेपाली करेंसी में बिक रही है। हाल ही में उत्तराखंड के कुछ इलाकों को लेकर नेपाल ने नक्शे में चेंज किए और इसी वजह से नेपाल और भारत के बीच खींचतान जारी है, जिससे दोनों देशों के संबंध खराब हो रहे हैं और अब इस नुकसान के बाद नेपाल महंगाई की मार झेल रहा है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.